सी प्रस्तुत करते हैं। पुलिस को सुधारने के छह मस्त तरीके, सिर्फ़ चार मिनट में। इस बार पुलिस सुधार। 2006 के प्रकाश सिंह केस में Supreme Court ने हमारी पुलिस को सुधारने के लिए सरकार को छह आदेश दिए थे। पहली बीमारी, नेताजी पुलिस के काम में कुछ ज़्यादा ही दखल देते हैं। इलाज, एक संस्था बनाई जाए जिसमें सरकार के, विपक्ष के और समाज के भरोसेमंद लोग शामिल हों और देखें कि नेता ज़्यादा दखल ना दें, पर फिर भी पुलिस के काम पर नज़र रखें। वह होगा राज्य सुरक्षा आयोग। राज्य सुरक्षा आयोग क्या करता है? नेताजी की दखलंदाजी चेक करेगी, पॉलिसी बनाएगी, पुलिस के प्लान देखेगी, पुलिस का प्रदर्शन चेक करेगी, विधानसभा को रिपोर्ट करेगी। बीमारी। कभी कभी पुलिस नौकरी जान पहचान, चापलूसी या घूस देने से मिल जाती है, लेकिन नौकरी तो काबिलियत पर मिलनी चाहिए ना। इस बीमारी का इलाज। यूपीएससी तीन सबसे सीनियर और काबिल पुलिस अफसरों की लिस्ट बनाए और सीएम को दे। सीएम इस लिस्ट से डीजीपी चुने कम से कम दो साल के लिए। ये तीन चीज़ें देखकर डीजीपी चुना जाए। सर्विस का रिकॉर्ड, कितने साल सर्विस की है और क्या-क्या काम किया है। अगली बीमारी। ज़्यादातर पुलिस अफसरों के ट्रांसफ़र बार-बार और बेवजह होते हैं, ना कि ये देखकर कि पुलिसिंग के लिए क्या ज़रूरी है। इसका इलाज। पुलिस अफसरों को एक जगह पर कम से कम दो साल तक रखे। यह भी ज़रूरी है कि जो जिस काम के लिए बेस्ट है उसको वही काम दिया जाए। अगली बीमारी। बाहर के लोगों की दखल अंदाजी से पुलिस लीडरशिप डामाडोल हो सकती है। इस बीमारी का इलाज। सीनियर पुलिस अफसरों की बोर्ड बनाई जाए जो ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, प्रमोशन तय करे और पुलिस की शिकायतें भी सुने। वह है पुलिस एस्टैब्लिशमेंट बोर्ड। यह बोर्ड क्या करेगी? जो डीएसपी के नीचे के रैंक के हैं उनके ट्रांसफ़र, पोस्टिंग वगैरह तय करेगी। जो डीएसपी से ऊपर के रैंक के हैं उनके ट्रांसफ़र, पोस्टिंग पर सलाह देगी। अगली बीमारी। लोगों को लगता है कि पुलिस जब मारपीट या बदतमीजी करती है या अपने अधिकार का गलत उपयोग करती है तो उन्हें कोई सज़ा नहीं मिलती। जाएं तो जाएं कहाँ? इलाज। एक लोकल निर्दलीय आयोग बनाया जाए जो सिर्फ लोगों की शिकायतें सुने, इनकी जांच करें और सरकार को आदेश दे जो उनको मानना ही पड़ेगा। वह है police complaints authority. Police complaints authority किस तरीके की शिकायतें सुनेगी? आयोग दुराचार के मामले जैसे कि हत्या, बलात्कार, गंभीर चोट, जमीन हड़पना, जबरन वसूली वगैरह की जांच करेगी। अगली बीमारी, संख्या की कमी, ट्रेनिंग की कमी और अलग अलग कामों का बोझ होने से पुलिस ना ही कानून व्यवस्था को संभाल पाती है और ना ही आपराधिक मामलों की जांच ठीक से कर पाती है। इलाज, कानून व्यवस्था का काम और जांच करने का काम अलग किया जाए। इन दोनों काम में पुलिस अफसरों का विशेष ट्रेनिंग दी जाए। इनको अलग करने से क्या होगा? दोनों काम अलग तरह के हैं, इसलिए विशेष ट्रेनिंग से पुलिस एक काम में माहिर बन सकती है और वो काम काबिलियत से कर सकती है। तो क्या पुलिस के अच्छे दिन आएंगे? हाँ, जब हम साथ आएंगे। और जानकारी के लिए CHRI website पर जाएं www.humanrightsinitiative.org।